जय हिंद मेरे प्यारे साथियों C I S F S I L D C exam success में आप लोग सभी को मोस्ट welcome. आज ये जो आपका वीडियो जो हम बना रहा है तो मैं थोड़ा बाहर में आया था और बाहर में आने के बाद क्या है, मैं अभी वापस जा रहा हूँ मेरा अपना घर का तरफ। तो अचानक मेरा क्या हुआ कि मेरा कुछ स्टूडेंट या कुछ कैंडिडेट ने मेरे को व्हाट्सअप करके ये मैसेज दिया था कि सारे आज एक हमारा सी आई सी में एक ट्रेनिंग कैलेंडर आया है, जिसमें हमारा जो L D C exam, head constable clerk exam और साथ में जो 19-20 दोनों एग्ज़ाम का बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है। तो देखिए, आज अभी जो है रात का बज रहा है लगभग 11 बजे के आसपास है और ये 24 नवंबर का डेट है। तो मैंने जैसे मैसेज को मेरे को 10 बजे के आसपास में मिला तो मैंने क्या किया, सबसे पहले इसको कन्फर्मेशन के लिए मैं बहुत जगह में फ़ोन किया। उसके बाद सी I C F website में देखा तो सी I C F website में अभी तक एग्ज़ाम का कोई मैसेज अभी तक अपडेट नहीं हुआ है। और कुछ जानकार में जो जानकार मेरे है, जो कैंडिडेट है, उनको मैं फ़ोन भी किया, फ़ोन करके ये कन्फर्म किया कि ये कितना सच है कितना झूठ है। तो उन्होंने बोला कि ये जो कैंडिडेट का जो ट्रेनिंग कैलेंडर होता है, तो ट्रेनिंग कैलेंडर कैलेंडर में जब डेट एक बार अलॉट हो जाता है, इसका मतलब इसमें क्या है, सच्चाई बहुत बहुत ज़्यादा है। क्योंकि सच्चाई इसलिए ज़्यादा है क्योंकि क्या होता है, सी I S F का जो ट्रेनिंग होता है वो दिसंबर या जनवरी का पहले पूरा मतलब दिसंबर में क्या होता है, जो नेक्स्ट ईयर का पूरा ट्रेनिंग का पूरा एक प्रोग्राम सेट हो जाता है। तो इसमें क्या होता है, भले ही एक इधर या उधर हो सकता है थोड़ा बहुत डेट का, मगर हाँ ये है, मगर कन्फर्म है। तो इसमें से हम लोग इतना एक चीज़ देख पा रहे हैं, आप देखिए इसमें बहुत सारा ट्रेनिंग का दिया है। उसमें देखिए दिया है इसमें C I S F S I L D C जो आपका 2019 का बेसिक कोर्स का बारे में दिया हुआ है, ठीक है। और इसमें कैंडिडेट का जो वैकेंसी का इसमें दिया हुआ है 614 का। तो इसमें बहुत सारा कैंडिडेट का मन में ये भी डाउट था कि हमारा 1300 के ऊपर वैकेंसी तो इतना कम कम क्यों दिखा रहा है, ये तो सिर्फ एक ट्रेनिंग सेंटर का दिख, दिखा रहा है, ठीक है। अभी दूसरा ट्रेनिंग सेंटर का और भी कुछ होगा, तो इसीलिए। बाकी देखिए इसमें हेड कांस्टेबल क्लार्क का भी है इसमें, आ, बाद में इसमें देखिए A S I L D C जो आपका 2020 का बेसिक कोर्स भी है। तो एक चीज़ तो ये कंफर्म हो जा रहा है कि हमारा एग्ज़ाम बहुत जल्दी आने वाला है। बाकी देखिए सभी का रिपोर्टिंग डेट देखिए मार्च में है, ये आपका जो 19 का आपका मार्च में है, 21 मार्च के आसपास में है, और जो 20 का अभी तक डेट कुछ फिक्स नहीं हुआ। तो एक चीज़ सभी के पास ये कंफर्म हो गया है कि एग्ज़ाम अभी हाल ही फिलहाल में आने वाले हैं, और ये हाल फिलहाल में एग्ज़ाम है तो आप लोगों को उसी का हिसाब से अभी से तैयारी जोर कदम से लग जाना चाहिए, ठीक है। तो क्योंकि देखिए वीडियो को बड़ा करके कोई फ़ायदा नहीं है, तो मैं सिर्फ आप लोगों को ये इन्फॉर्मेशन पहुंचाने के लिए, क्योंकि मैं बाहर में हूँ, ज़्यादा मैं कुछ बोल भी नहीं पा रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि बाहर में कोई किसी को बोलेंगे तो सभी सोचेगा पागल आदमी जैसा मैं बकवास कर रहा हूँ। तो इसीलिए क्या है, आप लोगों को सिर्फ इंटीमेशन करना था कि देखिए ये क्या है, आप लोगों का एग्ज़ाम रिसेंट हाल फिलहाल में आने वाला है, ठीक है। तो इसलिए क्या है, आप लोग तैयारी बढ़िया से कर लीजिए। बाकी क्या है, इसमें आप लोगों को इन, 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 इन्फॉर्मेशन पहुंचाना था इसलिए पहुंचाया, मगर इसमें कोई साइन वगैरह कुछ नहीं है। सिर्फ मेरे पास एक ऐसा ही पेपर आया है, कितना सच कितना झूठ मैं इसका मैं क्या बोल रहा हूँ कि मैं अभी तक कुछ नहीं बता पाऊँगा इसका। मगर हाँ, ये एक लेटर है, मगर इसका बारे में मैं डिटेल्स आपको कल सुबह एक बढ़िया सा वीडियो बना के मैं उसमें आप लोगों को दूंगा। सिर्फ आपको अभी इंटीमेशन के लिए ये वीडियो में बनाया। तो चलिए, जय हिंद, जय भारत।